जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप आप काफ़ी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो उन लोगों के लिए खास रहने वाला है, इंपॉर्टेंट रहने वाला है जो लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं और ऑप्शन scalping करते हैं। जो आज की वीडियो है इसके अंदर मैं आपके साथ कंप्लीट वो कैंडलस्टिक्स pattern शेयर करने वाला हूँ जो कॉमनली मार्केट में बनते हैं और उसमें आप इजीली स्कैल्प कर सकते हो। आपको कोई पर्टिकुलर स्पेसिफिक स्ट्रेटजी नहीं चाहिए अगर आप एक ऑप्शन बायर हो चाहे एक स्कैल्पर हो, और खासकर स्कैल्पर हो तो भाई ये Candlestick Pattern आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और उसके साथ साथ मैं लाइव मार्केट में चार्ट में मैंने कैसे किस तरीके से इन Candlestick Pattern पर ट्रेड किया था कल के मार्केट में, वो भी आपको दिखाऊंगा विद लाइव मार्केट जो मैंने रिकॉर्ड किया था आप लोगों के लिए। मैंने प्रीवियस एनालिसिस वीडियो में आपको बताया था कि मैंने आपके लिए एक ट्रेड रिकॉर्ड किया है वो स्पेसिफिक Candlestick Pattern पर। तो अगर आपको Candlestick Pattern की डीप नॉलेज है, इट मीन्स आप ऑप्शन बाइंग में बहुत अच्छा पैसा बनाने वाले हो। अगर आप कैंडलस्टिक्स के बजाय आप सिर्फ स्ट्रेटजीज के पीछे पागल हो रखे हो या आपको आप किसी टेलीग्राम या ग्रुप के पीछे पागल हो रखे हो कि भाई ये मुझे बना के देगा पैसा, तो इट मीन्स वहाँ पर पैसा बनने वाला नहीं है। तो आप ध्यान से इस वीडियो को देखना, क्योंकि ये वीडियो नॉर्मल वीडियो नहीं है कि यार आपको आया और कुछ भी हमने यहाँ पर बता दिया। ये मैं जो पर्सनली कैंडलस्टिक्स पर काम करता हूँ, आपने देखा होगा मैं बिग बार पे काम करता हूँ, रिजेक्शन पर कभी कभी मेरे ट्रेड्स बहुत अच्छे बनते हैं, कभी कभी डोजी कैंडल्स पर भी scalping हो जाती है। तो खासकर scalping ईजीएस्ट वे में अगर आपको करनी है और सिंपल तरीके से समझना है तो ये वीडियो आपके लिए है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ अपनी स्क्रीन पे। तो दोस्तों उन Candlestick Pattern को जानने से पहले आप स्क्रीन पे पहले कुछ चीज़ें समझ लो, क्योंकि scalping अगर कर रहे हो या ऑप्शन बाइंग कर रहे हो, आपको पता है भाई ऑप्शन बाइंग में पैसा बनाने में टाइम तो लगेगा और दूसरी चीज़ विन रेट यहाँ पर कितना है, ओके। लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें हमें समझनी होती है, खासकर स्कैल्पर्स के लिए जितने लोग scalping कर रहे हैं। scalping में जो चीज़ मैटर करता है वो है सबसे ज़्यादा स्पीड। किस चीज़ की स्पीड आपको चाहिए होती है? एंट्री और एग्जिट की स्पीड चाहिए होती है। अगर राइट टाइम पे राइट एंट्री सही जगह पर आपने नहीं लिया और बहुत जल्दी नहीं लिया, इट मीन्स आप वहाँ पर ट्रेड को क्या कर जाओगे, मिस कर जाओगे। इट मीन्स आप, आपके हाथ से वो ट्रेड छूट जाएगा, ट्रेड चला जाएगा और आप लेट एंट्री करोगे जहाँ पर आपका scalping मूव आना चाहिए था, आपने पकड़ना चाहिए था, वो कभी आप पकड़ नहीं पाओगे, ठीक है। दूसरा पॉइंट आता है राइट लोकेशन। इट मीन्स आपको पता होनी चाहिए कि एग्जैक्ट राइट लोकेशन कहाँ पे है मेरी एंट्री करने की। अगर आपको अपनी राइट लोकेशन डिसाइडेड नहीं है, प्री डिसाइडेड नहीं है, इट मीन्स आप scalping में पैसा नहीं बना सकते और ये प्रैक्टिस से आता है। थर्ड आता है राइट कैंडलस्टिक्स। हर एक Candlestick Pattern scalping के लिए नहीं होता है। राइट Candlestick Pattern के बारे में समझना होता है और उनमें से तीन इंपॉर्टेंट Candlestick Pattern मैं आपको आज बताने वाला हूँ। फिर आते हैं टाइम ऑफ होल्डिंग। हमको scalping के लिए कि टाइम स्पेसिफिक डिसाइड करना पड़ेगा कि कितने देर तक हम किसी भी ट्रेड को होल्ड कर रहे हैं, किसी भी ट्रेड को हम कितने टाइम तक होल्ड कर रहे हैं। हो सकता है हमारा नेक्स्ट फाइव मिनट के लिए हो, नेक्स्ट थ्री मिनट के लिए हो, नेक्स्ट फिफ्टीन मिनट के लिए हो, ठीक है। तो ये टाइम ऑफ होल्डिंग आपको डिसाइडेड, प्री डिसाइड रखना पड़ेगा। इससे ज़्यादा अगर आपने कोई भी ट्रेड scalping में होल्ड कर लिया, आप इट मीन्स वहाँ पे अपनी लॉस करने की प्रोबेबिलिटी को बढ़ा रहे हो।
फिर आते हैं टाइम फ्रेम। आपको टाइम फ्रेम डिसाइड पहले से करना पड़ेगा कि आप वन मिनट में स्कैल्प करते हो, थ्री मिनट में करते हो, फाइव मिनट में करते हो, टेन मिनट में करते हो, चाहे फिफ्टीन मिनट में करते हो। इससे ऊपर की scalping नहीं होती है, है ना। इसके ऊपर अभी आपका एक पोजिशनल और डायरेक्शनल ट्रेड माना जाता है, नॉर्मल सेंटर ट्रेड माना जाता है। तो ये होते हैं main time frame. One five three five minute का टाइम फ्रेम इनफ होता है scalping के लिए, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। फिर उसके बाद फाइनल टर्म आया था Risk Management. इसके बारे में हम आने वाली नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे कि scalping के एग्जैक्ट Risk Management कैसे फॉलो किया जाता है with the with step by step process. लेकिन आज जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ वो है राइट कैंडलस्टिक्स pattern, कौन से इंपॉर्टेंट आपको लिए। इसीलिए मैं बोला था ना स्टार्टिंग में कि आपको स्ट्रेटजी नहीं चाहिए यहाँ पे। scalping सिर्फ एक कैंडलस्टिक्स पे ही सिंगल और राइट कैंडलस्टिक मतलब वन कैंडलस्टिक के pattern की बात कर रहा हूँ, टू और थ्री candlestick pattern की बात नहीं कर रहा हूँ। टू और थ्री candlestick pattern पे scalping बहुत रेयर होती है। सिंगल candlestick pattern में बहुत अच्छी scalping करती है होती है, मतलब क्योंकि ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मैं ट्वेंटी ट्वेंटी से ही scalping ही कर रहा हूँ मार्केट में, मेरा मेन ट्रेडिंग स्टाइल ही scalping है। हमने बात की थी candlestick pattern की, तो तीन इंपॉर्टेंट और easiest candlestick pattern with example आपको चार्ट में एग्जांपल के साथ भी समझाऊंगा। मैंने किस candlestick pattern पे ट्रेड लिया था वो भी आपको दिखा दूंगा। ओके, पहले आता है बिग बार, जो मोस्ट पावरफुल है। मैं इस इसलिए इसको इस कैंडलस्टिक को कंसीडर करता हूँ। यह अभी आपको चार्ट में समझ में आ जाएगा मैंने क्यों ये बिग बार फर्स्ट नंबर पर रखा है। ये ऐसा एक candlestick pattern है जो बहुत पावरफुल है। What does a big bar mean, मतलब कि एक बिग बार का क्या एग्जैक्ट मतलब होता है वो आपको जानना पड़ेगा। वो ये है कि अगर कोई भी स्ट्रेंथफुल बुलिश और अब बियरिश कैंडल मार्केट में बनती है जिसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ है, ठीक है, किसी भी कैंडलस्टिक के pattern के अंदर अगर स्ट्रेंथ ज़्यादा है, इट मीन्स वो हमको क्या इंडिकेट कर रहा है, वो ये इंडिकेट कर रहा है कि भाई उस डायरेक्शन में हमारा प्राइस मूव कर सकता है। इसका मतलब ऊपर को मूव कर सकता है, इसका मतलब है नीचे को मूव कर सकता है, है ना। हाई प्रोबेबिलिटी दिखा, क्योंकि यहाँ पर बियर्स का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा है, यहाँ पर बुल्स का इन्वॉल्वमेंट काफ़ी ज़्यादा है। तो हमको एज ए ऑप्शन बायर हमको वही तो चाहिए ना कि किस डायरेक्शन में प्राइस जाने की प्रोबेबिलिटी हाई है, और ये कैंडलस्टिक उस प्रोबेबिलिटी को शो करते हैं। ओके, उसके बाद आता है रिजेक्शन। रिजेक्शन कैंडलस्टिक की अगर बात करूँ तो रिजेक्शन कैंडलस्टिक्स कुछ इस तरीके होती है, आपके एक डोजी बनेगा और इस तरीके का आपका रिजेक्शन कैंडल बनेगा। इस चाहे ये रिजेक्शन कैंडल ऊपर से नीचे को बने, ठीक है, चाहे नीचे से ऊपर को बने, इसकी एक प्रॉपर्टी है। ये आपको क्या शो कर रहा है कि अगर ये ऊपर से नीचे को कैंडलस्टिक बन रहा है तो आपको ये सिंपल सा एक शो कर रहा है कि भाई यहाँ से रिजेक्शन मिल रहा है, इट मीन्स यहाँ पर बियरिश मूव आ सकते हैं, यहाँ से हाई प्रोबेबिलिटी के प्राइस नीचे जा सकता है। सिंगल कैंडलस्टिक की बात कर रहा हूँ क्योंकि ये कैंडल हमें बता रही है। वहीं जो हमारी रिजेक्शन कैंडल अगर इस तरीके की बनती है, ठीक है, आप मतलब इसको हैमर मान सकते हो, लेकिन ये बहुत लॉन्ग लेग्ड कह सकते हो, उसको डोजी भी कह, कहते हो, कुछ लॉन्ग लेग डोजी भी कहते हैं, लेकिन मैं इसको पर्सनली रिजेक्शन कैंडल कहता हूँ, ठीक है। और इस रिजेक्शन कैंडल में अगर इस तरीके की कोई कैंडल बनती है, इट मीन्स ये क्या शो कर रहा है कि ये शो कर रहा है कि भाई यहाँ से प्राइस की हाई चांसेस है कि आपको नेक्स्ट एक दो कैंडल अप मूव जाती हुई दिख सकती है। ट्रेंड जाए ना जाए उससे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं ऑप्शन बाइंग की बात कर रहा हूँ, मुझे एक दो कैंडल के अंदर प्रीमियम में बहुत बड़ा जंप मिल सकता है, वही मुझे चाहिए। फिर आ जाते हैं डोजी।
ओके, डोजी की बात करें, अगर आपको देखा होगा तो डोजी किस तरीके की Candlestick Pattern होता है, ये होता है जिसका कोई डायरेक्शन नहीं होता। ओके, ये आपका किसी भी कलर में हो सकती है, रेड और ग्रीन। ओके, लेकिन इसका स्पेसिफिक जगह पर होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। या तो ये एक डाउनफॉल प्राइस गिर रहा है, यहाँ पर डोजी बनी, ठीक है, डोजी बनने के बाद it means यहाँ पर क्या हो चुका है, एक हॉल्ट हो चुका है, रुक चुका है। यहाँ पर अभी तक प्राइस कंटिन्यूसली फॉल कर रहा था और अब यहाँ पर प्राइस रुक चुका है। इट मीन्स क्या, इस जगह पे अभी फाइट होना स्टार्ट हो चुका है। और अगर इस डोजी कैंडल का लो और हाई में से किसी भी साइड का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आता है इस डोजी कैंडल का, इट मीन्स हमें इस डोजी कैंडल का लो का एसएल प्लान करके, ठीक है, इस डोजी कैंडल के लो का एसएल प्लान करके हम यहाँ पे इजीली एंट्री कर सकते हैं और हमारा एक ट्रेड पंचअप हो सकता है। लेकिन स्पेसिफिकली डोजी कैंडल थोड़ा सा रेयरली आपको समझ में आएगी, क्योंकि डोजी कैंडल मैक्सिमम बनती है मार्केट के अंदर, बिग बार बहुत कम बनती है, है ना, रिजेक्शन बहुत कम बनती है, डोजी कैंडल मैक्सिमम बनती है। इसलिए डोजी कैंडल पर जब भी आप, आप कोई ट्रेड प्लान करते हो तो थोड़ा सा scalping के बजाय थोड़ा डायरेक्शनल ट्रेड अगर आपका प्लान रहेगा, आप पैसा बना लोगे, आपका वो ट्रेड चल सकता है, ठीक है। लेकिन रिजेक्शन और बिग बार हाई प्रोबेबिलिटी है कि आपको एक scalping मूव इजीली दे देंगे। अब इसको समझने के लिए मैं आपको पहले लाइव मतलब अपना जो चार्ट है, चार्ट पर आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ, वहाँ पर आपको इजीली समझ आ जाएगा। ओके, तो अभी मेरे पास जो चार्ट है वो है यहाँ पर सेंसेक्स का, क्योंकि इसका रिसेंट परसों मतलब आई मीन कल जो था इसका एक्सपायरी था। और ये चार्ट मैंने ऑब्जर्व किया, मैं इसमें बेसिकली ट्रेड नहीं करता क्योंकि सेंसेक्स आपको पता है थोड़ा सा रिस्की है, मतलब मुझे अभी तक इतना इजीली समझ में नहीं आता है, बट इसके प्रीमियम बहुत अच्छा जंप करते हैं, जीरो जीरो इजीली लोग इसमें कर लेते हैं। ओके, अब मैं आपको यहाँ पे तीनों Candlestick Pattern दिखाता हूँ और उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि क्या रिजेक्शन कैंडल यहाँ पर कितना बेनिफिट करता है एक स्कैल्पर के लिए, कितना आपको अच्छे मूव मिल सकते हैं इस, सिर्फ इन तीन Candlestick Pattern पे। आपको कुछ और एक्स्ट्रा नहीं चाहिए। अगर आपने इतन, इन, इन्हीं तीन pattern को समझ लिया, आप, आप इजीली scalping करना सीख जाओगे, ठीक है। फर्स्ट बात की थी अपन ने बिग बार, ठीक है। अब इस चार्ट में आप देखो, ओके, इस चार्ट में आपको बिग बार दिख रहा है, फर्स्ट वन, सेकंड वन, ठीक है। इस बिग बार के बनने के बाद क्या प्राइस यहाँ से नीचे आया? नहीं आया। ओके, प्राइस पहला बिग बार बना ऊपर गया, सेकंड बिग बार बना, उसके बाद ही प्राइस ऊपर ही गया। ओके, अब बात करते हैं और कहाँ पर बिग बार बना, ये बिग बार बना, प्राइस कहाँ गया, ऊपर गया, ठीक है। यहाँ पर एक बिग बार बना, प्राइस कहाँ गया, ऊपर गया। इस जगह पे एक बिग बार बना, प्राइस कहाँ गया, ऊपर गया। इट मीन्स जो मैंने आपको पॉइंट बोला था कि जहाँ पे बिग बार आपको देखने को मिलता है वहाँ से आप इजीली scalping मूव पकड़ सकते हो। तो कहीं पर भी ऐसा कोई बिग बार यहाँ पर आपको दिख रहा है जो आपको नहीं मिला हो, उसके बाद आ, मिला हो, उसके बाद प्राइस ऊपर ना गया हो, आपको रेयर दिख रहा होगा, इस पूरे चार्ट में रेयर दिख रहा होगा, ठीक है, इस पूरे चार्ट में रेयर दिख रहा होगा। और उसके साथ साथ आपको बियरिश, ये बुलिश चार्ट है, बुलिश चार्ट को मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। और उसके बाद आपको बियरिश स्टेट, आपको यहाँ मेरे को यहाँ पर नेगेटिव कहीं पे बिग बार दिखा, एक ये बिग बार दिखा, इसके बाद ही प्राइस आपको कहीं ना कहीं नीचे जाते हुए दिखा है, ये प्राइस ने यहाँ तक आया है, ठीक है। और यहाँ तक प्राइस आना मतलब प्रीमियम के अंदर एक स्पाइक आपको छोटा सा मिला होगा, हाई चांस, हाई प्रोबेबिलिटी मिला होगा। ओके, एंड उसके बाद आते हैं यहाँ कहीं पर अगर आपके पास ये, इसको तो बिग बार कंसिडर करेंगे नहीं क्योंकि इसके ऊपर रिजेक्शन काफ़ी ज़्यादा है। एंड इसके बाद थर्ड आते हैं, इधर कहीं पर हमारे पास बिग बार नहीं है, क्योंकि बिग बार मतलब एक हेल्दी कैंडल चाहिए होती है जिसके ऊपर कोई विक ना हो, जिसके ऊपर कोई भी मेजर विक ना हो। स्मॉल विक चलेगा, छोटी विक चलेगा, लेकिन अगर कोई भी मेजर विक ऊपर नीचे है, ठीक है, मेजर ऐसी विक्स इनको कहते हैं, अगर किसी को पता ना हो, ऐसी अगर विक्स ऊपर नीचे तो वो बिग बार में कंसीडर नहीं होती है। ओके, अब बात करते हैं कि डोजी कैंडल। डोजी कैंडल बहुत पावरफुल होती है, लेकिन scalping बहुत रेयर होती है उसमें, ठीक है। रेयर कैसे, यहाँ पर आपको बैक टू बैक तीन डोजी कैंडल्स मिली, ओके, तीन डोजी कैंडल्स मिली और मेरा ट्रेड निफ्टी में बना था। मैंने आपको लास्ट वीडियो मेरा एनालिसिस वाला देखना, उसमें मैंने जब अपना ट्रेड बनाया था निफ्टी के अंदर बनाया था। तो यहाँ पर अपने पास बैक टू बैक डोजीज मिली और इस डोजी के बाद अगर इस डोजी का हाई ब्रेक होने पे अपन ने ट्रेड लिया, इसके लो पे हमने एसएल लगा दिया, यहाँ पर हमारी एंट्री हो गई, ठीक है, इस जगह पर अपनी एंट्री हो गई और इसका लो का एसएल, तो ये हमको कितना वन डायरेक्शनल, कितना बड़ा एक वन डायरेक्शनल मूव दे रहा है। सिर्फ क्या था हमारे पास इसमें एसएल कितना था, छोटा सा। तो डोजी कैंडल जो आपको हेल्प करता है वो ये हेल्प करता है कि भाई उस डोजी कैंडल में आपको एंट्री करना और एसएल करना प्री डिसाइडेड रहता है कि भाई यहाँ पर मेरा एसएल रहेगा, ये मेरे एंट्री पॉइंट है, और उसके बाद आप उस ट्रेड को कितना लेके जाओ वो आपकी स्किल पे डिपेंड करता है। उसके बाद मैं नहीं कह रहा one is to two, one is to three, one is to four, भाई आप कितना लेके जाओ, क्योंकि डोजी कैंडल का हमेशा एसएल डोजी कैंडल का लो होता है, बहुत छोटा होता है एंड टारगेट बहुत बड़ा आप अपनी स्किल के अकॉर्डिंग अचीव कर सकते हो। आपको वहाँ पे कुछ भी ऐसा स्पेसिफिक नहीं चाहिए कि भाई वन इस टू टू ही ले जाएँ, थ्री ले जाएँ, ये आपके टाइम के अकॉर्डिंग जैसे आपको एक्सपीरियंस होगा मार्केट में वैसे आप समझ जाओगे। अब बात करते हैं रिजेक्शन कैंडल की कि कहाँ कहाँ पर हमारी रिजेक्शन कैंडल बनी है और कहाँ कहाँ पे अपने को वो रिजेक्शन कैंडल का फेलियर मिला है, ठीक है। पहली चीज़ अपने को रिजेक्शन कैंडल यहाँ पर मिली, दो रिजेक्शन कैंडल मिली, आप यहाँ पर देख ले, देख लेना इसको ध्यान से, आपको समझ में आ जाएगा। सेंसेक्स का चार्ट ये फाइव मिनट टाइम फ्रेम मैंने लगा रखा है। फिर मैं आपको एक रिजेक्शन कैंडल किस तरीके से वर्क की है वो भी दिखाऊंगा। ओके, रिजेक्शन कैंडल हमें बहुत ज़्यादा मिल रही थी यहाँ पर, यहाँ पर डोजीज हो तो ये आप एक रिजेक्शन कैंडल ये मिली है, ठीक है, एक रिजेक्शन कैंडल ये हो गया, एक दो रिजेक्शन कैंडल ये हो गई, लेकिन ये रिजेक्शन कैंडल यहाँ पर कंटिन्यूसली फेल रही। रीज़न मार्केट स्ट्रॉन्ग बुलिश है, ऊपर से रिजेक्शन आ रहा है, लेकिन मार्केट का जो ट्रेंड है पॉजिटिव है। आपको scalping अगर करना होता है, ऑप्शन बाइंग करना होता है, अगेंस्ट द ट्रेंड कभी भी मत करो। Against the trend maximum candlestick pattern आपके फेल होंगे, ठीक है। अब बात करते हैं कि हमको कहाँ पर हमारा एक रिजेक्शन काम किया है। इस जगह पर एक रिजेक्शन कैंडल आया था, बहुत डीपर कैंडल, ठीक है। अब मैं और एक और जगह पर आपको इसका रिजेक्शन कैंडल दिखाता हूँ, ठीक है। वो है अपना थ्री मिनट टाइम फ्रेम में लेके चलता हूँ। आपको एक बहुत शानदार रिजेक्शन कैंडल दिखा देखने को मिल रहा होगा। थ्री मिनट टाइम फ्रेम में मैं चार्ट को ले गया, प्राइस यहाँ से एक डाउनफॉल दिखाया, ठीक है, इस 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 प्राइस को देखो, इस पॉइंट को देखो, प्राइस यहाँ से एक डाउनफॉल दिखाया और एक ही रिजेक्शन कैंडल बनी। रिजेक्शन कैंडल का हाई ब्रेक होती है, एंट्री बनती है, ठीक है, और यहाँ पर आप scalping कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर रिजेक्शन काफ़ी बड़ी थी, काफ़ी लॉन्ग रिजेक्शन बनी है, तो उससे पहले अगर कोई आपका स्पेसिफिक कैंडल अगर बन रहा है तो आप उसके लो का एसएल बना सकते हो। अगर आपको बड़ी कैंडल या आपकी क्वांटिटी बड़ी है, आप इतना बड़ा एसएल फेस नहीं कर सकते हो, तो उससे पहले इस, इस स्पेसिफिक चार्ट में मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे अपने को एक प्रीवियस रेड कैंडल बनी थी, उसका लो का आप एसएल बना सकते हो, इसके हाई पे एंट्री, और यहाँ पर आपको एक छोटा सा scalping मूव मिल सकता है। तो रिजेक्शन कैंडल भी बहुत पावरफुल होती है scalping के लिए, ठीक है। और ये तीन Candlestick Pattern मैंने आपको सेंसेक्स के चार्ट में दिखाए और इसी pattern, इसी Candlestick Pattern के बेसिस पर मैंने एक ट्रेड लिया था। यह है निफ्टी का चार्ट, और निफ्टी के चार्ट में जो प्रीवियस ट्रेड था मेरा, लास्ट वीडियो जाके देखना, उस पर मैंने जो ट्रेड लिया था वो इस जगह पर मैंने यहाँ पर अपने कॉल साइड की पोजीशन बनाना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि एज पर मेरा एनालिसिस मार्केट वर्क किया तो यहाँ पर प्राइस ने मोमेंटम अच्छा दिया। और इसी, इसी टाइम इसी जगह मैंने फिन निफ्टी पर बिग बार पे स्कैल्प किया था। बिग बार scalping अगर आपको समझना है और डीपली समझना है तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया है, वहाँ से बिग बार स्ट्रेटजी चेकआउट कर सकते हैं। और उसमें एक इंपॉर्टेंट अपडेट आने वाला है, क्योंकि आपको एक चीज़ पता होगी कि जब भी आप किसी स्ट्रेटजी पर काम करते हो और वो काफ़ी टाइम से वो स्ट्रेटजी मार्केट में है, तो उस स्ट्रेटजी का थोड़ा सा विन रेट कम हो जाता है, क्योंकि मैक्सिमम लोग उसको यूज़ करने लग जाते हैं, तो लोगों को समझ में आने लग जाती है और एक तरीके से थोड़ा सा वो इस स्ट्रेटजी थोड़ा सा वीक होने लग जाती है, कम काम करने लग जाते हैं। लेकिन हमको as per the time, time के अकॉर्डिंग, मार्केट के बिहेवियर के चेंज होने के अकॉर्डिंग उसको थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है, उसमें मॉडिफिकेशन करना पड़ता है। तो बिग बार को मैं और अच्छे तरीके से मॉडिफाई करके आपके लिए अपने ऐप के अंदर डाल दूंगा, वो भी आप देख लेना, बहुत जल्दी आपको अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा बिग बार का स्कैल्प हुआ था फिर निफ्टी के अंदर, लेकिन इस जगह पर, इस स्पेसिफिक जगह पर मैंने कॉल साइड का ट्रेड बनाया था और वो कॉल साइड का ट्रेड आपको लाइव अभी यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा कि मैंने इस जगह पर एक कॉल साइड का ट्रेड बनाया हुआ था। और यहाँ पे स्पेसिफिक रीजन था कि डोजी मार्केट बुलिश था, बुलिश आने के बाद एक डीप रेड कैंडल यहाँ पर आता है, डीप रेड कैंडल यहाँ पर आता है तो उसके बाद वो फॉलो थ्रू नहीं मिलता उसको, वहाँ पर सीधा डोजी बन जाता है। तो ये एक बहुत स्पेसिफिक जगह होती है जहाँ पर आप एंट्री बना सकते हो, क्योंकि मार्केट स्ट्रेंथफुल है, स्ट्रेंथफुल मार्केट है और वहाँ पे एक डोजी बनना है, मार्केट ने डीप करेक्शन शो किया, मतलब एक सडन एक स्पाइक शो किया, उसका डोजी बन गया। अब उस वो डोजी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है कि आप उस डोजी पर ट्रेड लो या ना लो, क्योंकि उस डोजी के बाद या तो उसका हाई ब्रेक होगा तो वो सेम ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा, लो ब्रेक होगा तो फिर इसका मतलब वहाँ से रिवर्सल साइन हमें देखने को मिल सकता है उस पर्टिकुलर डे के अंदर। तो उसी डोजी का हाई ब्रेक होती मेरी एंट्री बनी और बहुत अच्छा उसमें वन डायरेक्शनल टारगेट बना और वही ट्रेड आपने देखा होगा अभी मैंने जो लाइव मार्केट में रिकॉर्ड करके रखा था। ऑलमोस्ट ये जो बड़ा मूव है ये उससे कैप्चर हुआ। मैंने यहाँ पे scalping के लिए नहीं किया, मतलब मेरे ट्रेड हो चुके थे, बट मैंने एज पर क्योंकि डोजी बना था मैंने उसको रिकॉर्ड कर लिया ताकि मैं ये समझा पाऊँ आपको, क्योंकि मेरे दिमाग में वीडियो पहले से ही था, इसीलिए रिकॉर्ड किया ताकि आप इस चीज़ समझ पाओ कि डोजी का इंपॉर्टेंस क्या होता है। डोजी आपको बहुत बड़े टारगेट्स देती है, है ना, लेकिन स्टॉप लॉस आपका बहुत छोटा रहता है। तो ये तीन कैंडलस्टिक्स pattern थे, आपको मैंने समझाया कि डोजी क्या होता है, डोजी पे कैसे ट्रेड करना होता है, दूसरा आपका आ, बिग बार, तीसरा आपका रिजेक्शन, तीनों के तीनों Candlestick Patterns बता दिए। अब इन पे आपने काम करना है, ठीक है। यहाँ पर कोई स्पेसिफिक स्ट्रेटजी नहीं चाहिए आपको, इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए होगा किसी भी ट्रेडर से जो ट्रेड कर रहा है इतने टाइम से मार्केट में। आपको तीन स्पेसिफिक कैंडल स्टिक मैं बता देता हूँ कि भाई ये तीन स्पेसिफिक कैंडल है, इनको आप समझ लोगे, आप बहुत अच्छे तरीके से ऑप्शन बाइंग में पैसा बना लोगे, क्योंकि ये तीन ऐसी कैंडल्स हैं जिसके बाद बड़े मूव आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। बड़ा मूव, और एज अ ऑप्शन बायर आपको एक बड़ा मूव चाहिए होता है, बड़ा मोमेंटम चाहिए होता है। आपने चार्ट में देख लिया कि जहाँ पर डोजी बनी, डोजी के बाद बहुत अच्छा स्पाइक आया, जहाँ पर बिग बार बनी, बिग बार के बाद तो डायरेक्शन नहीं, बहुत तगड़ा मार्केट भागा, एंड जहाँ पर रिजेक्शन बनी उसने भी हमको एक अच्छा खासा इंडिकेशन शो किया। ये है अपना एक किसी भी अप साइड या डाउन साइड मार्केट में अगर एक, एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में एक मार्केट चल रहा है तो आप इजीली स्कैल्प करके या ऑप्शन बाइंग करके उस जगह पैसा बना सकते हो। अब बात करेंगे इसका जो अपना एक नेक्स्ट वीडियो आएगा कि साइडवेज मार्केट को किस तरीके से अंडरस्टैंड करना होता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को समझ ही नहीं आता कि भाई मार्केट साइडवेज है या ट्रेंडिंग, उसको कैसे समझे। ये समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर आपको साइडवेज मार्केट समझ में नहीं आएगा तो आप ट्रेंडिंग मार्केट में कभी ट्रेड नहीं कर पाओगे, क्योंकि ट्रेंडिंग मार्केट में ट्रेड करने के लिए पैसा चाहिए होता है और पैसा सारा साइडवेज मार्केट में ट्रेड कर करके ख़त्म हो जाता है, मैक्सिमम लोगों का ख़त्म होता है। और ज़्यादातर लोगों का बड़ा लॉस तब होता है जब मार्केट बुलिश चल रहा हो और लोग बेरिश ट्रेड लेके बैठे हो, या जब मार्केट बेरिश चल रहा हो लोग बुलिश ट्रेड लेके बैठे हो। तो आई होप मैंने तीन Candlestick Pattern आपको समझाए और आपको इन Candlestick Pattern की पावर समझ में आ गई होगी। आप इस पर काम करोगे, अपना जो Risk Management के साथ काम करोगे, और एक और वीडियो मैं आपके लिए बनाऊंगा जिसमें मैं कंप्लीट Risk Management को कवर अप करूंगा for the scalping and option buying, और आपको ताकि आपको आपकी जो ऑप्शन बाइंग है वो ईजी हो जाए। बाकी आपको मैं अपना मेरा टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, लाइव मार्केट में जो भी अपडेट रहता है मैं आपको वहाँ पर अपडेट कर देता हूँ, और जितने भी स्टॉक्स मेरे रेडार में आते हैं टाइमली आपके साथ उसका नोटिफिकेशन शेयर कर देता हूँ या वो उसका अपडेट दे देता हूँ ताकि आप अपने वॉच लिस्ट में उसको ऐड कर सको। तो टेलीग्राम ज्वाइन करना ना भूलें। बाकी मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, बाकी ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी मिलता हूँ आपको एक और ऐसी लर्निंग वीडियो के साथ। Till then bye bye, see you, जय हिंद।